तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं कि मुद्रास्फीति यानी कि Inflation किसे कहते हैं। तो कई बार एग्जाम में पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक कि मुद्रास्फीति किसे कहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताऊंगा, उसके बाद हम इसे एग्जांपल से क्लियर करेंगे। तो इसकी डेफिनेशन क्या है कि वस्तुओं और सेवाओं यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज की कीमतों में जब वृद्धि होती है तो उस परिस्थिति को मुद्रास्फीति कहते हैं। सिंपल लैंग्वेज में आपको बताऊं तो जिसे महंगाई कहते हैं उसी को Economics में मुद्रास्फीति कहा जाता है। अब ये आपको कभी नहीं भूलेगा कि मुद्रास्फीति को ही महंगाई कहते हैं। हम आम भाषा में इसे महंगाई कहते हैं और Economics में इसे मुद्रास्फीति कहा जाता है। अब मैं आपको उदाहरण से समझाता हूँ। मान लीजिए आप मंडी गए एक किलोग्राम आलू खरीदने के लिए, आपने एक किलो आलू खरीदा, उसके बदले में आपने उसे दस रुपये पेमेंट की, मतलब कि उस समय मंडी में दस रुपये के एक किलोग्राम आलू था। पर आप कुछ दिन बाद फिर मंडी गए और आपने फिर एक किलोग्राम आलू खरीदा, पर इस समय दुकानदार ने आपसे पंद्रह रुपये मांगे, तो मतलब कि उसकी कीमत में वृद्धि हो गई। पहले दस रुपये में एक किलोग्राम आलू लेकर आए, पर इस समय आपने उसके बदले कितने रुपये पेमेंट की, पंद्रह रुपये। पर आलू आपने कितना खरीदा, तो एक ही किलो खरीदा। अब आपको घर आकर कहेंगे ना कि महंगाई बढ़ गई, पहले हम एक किलोग्राम आलू दस रुपये में खरीदते थे और अब वही आलू पंद्रह रुपये का हो गया। तो इसे क्या कहते हैं, यही है मुद्रास्फीति का प्रभाव, यानी कि महंगाई का बढ़ जाना। पहले जितनी कीमत में हम जितनी क्वांटिटी खरीदते थे, मतलब एक किलोग्राम आलू खरीदा हमने दस रुपये में, पर अब सेम क्वांटिटी ही हम ज़्यादा रुपये वैल्यू में खरीद रहे हैं, मतलब कि पंद्रह रुपये में खरीद रहे हैं, तो उसी को हम कहते हैं कि महंगाई बढ़ गई। आशा करता हूँ आपको एग्जाम्पल से क्लियर होगा होगा। तो उसके बाद हम देखते हैं मुद्रास्फीति के प्रकार, क्योंकि आजकल एग्जामिनर जो है ये मुद्रास्फीति को थोड़ा डीपली पूछ रहा है, इसीलिए मैंने जो मुद्रास्फीति वाला टॉपिक है ये थोड़ा डीपली कवर किया है ताकि आपका एग्जाम में क्वेश्चन छूटे ना। बाकी मैं जो आगे टर्मिनोलॉजी है उसे सिंपल डेफिनेशन की बताऊंगा और उसको उदाहरण से समझाऊंगा, पर ये जो मुद्रास्फीति है इसे मैंने थोड़ा डीप में कवर किया है क्योंकि ये एग्जाम में पूछा प्रश्न बनते हैं यहाँ से। तो हम देखते हैं types of inflation यानी कि मुद्रास्फीति के प्रकार। तो इसके तीन टाइप्स हैं। पहला है मांग जनित मुद्रास्फीति यानी कि डिमांड पुल Inflation, दूसरा है लागत जनित मुद्रास्फीति कॉस्ट पुल Inflation, और तीसरा है मुद्रा की अधिक छपाई और प्रवाह यानी कि excess printing and flow of money. ये तीन टाइप्स हैं मुद्रास्फीति के, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं मांग जनित मुद्रास्फीति यानी कि डिमांड पुल Inflation. तो पहले मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताता हूँ, उसके बाद हम एग्जाम्पल से कवर करेंगे। तो जब वस्तुओं और सेवाओं यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज की मांग एवं आपूर्ति यानी कि डिमांड एंड सप्लाई, डिमांड को मांग कहते हैं और सप्लाई को आपूर्ति कहते हैं, इसमें असंतुलन हो जाए या आपूर्ति के मुकाबले मांग बढ़ जाए तो उसे मांग जनित मुद्रास्फीति कहते हैं। तो यानी कि जब डिमांड और सप्लाई में असंतुलन हो जाए और सप्लाई के मुकाबले डिमांड ज़्यादा बढ़ जाए तो उसे, उसे क्या कहते हैं, मांग जनित मुद्रास्फीति कहते हैं। मतलब जब मांग जो है इसमें डिमांड मेन फैक्टर है, जब डिमांड ज़्यादा बढ़ जाए सप्लाई के मुकाबले तो उसे मांग जनित मुद्रास्फीति कहते हैं।
तो मैं अब आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ, इससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो मार्केट जो अर्थव्यवस्था होती है, इसमें डिमांड और सप्लाई ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। जब आपको कोई भी चीज़ चाहिए तो आप उसकी डिमांड क्रिएट करते हैं, मांग प्रस्तुत करते हैं और मार्केट से दुकानदार द्वारा आपको उसकी सप्लाई की जाती है, आपूर्ति की जाती है। तो डिमांड और सप्लाई ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। तो मान लीजिए आपके गाँव में एक मार्केट है, उस मार्केट में एक ही दुकानदार है जो मिठाई बेचता है, ठीक है। और आपके पूरे गाँव में खोया होता है ना, जो दूध से बनता है, खोए की डिमांड है सौ किलोग्राम और जो दुकानदार है वो पूरी जो जितनी भी मांग है आपके गांव की सौ किलोग्राम की, वो पूरी आपूर्ति कर देता है, मतलब सप्लाई कर देता है सौ किलोग्राम की। जितनी आपकी डिमांड है गांव की उतनी वो आपूर्ति करता है। और खोए की कीमत कितनी है तो तीन सौ रुपये किलो है। तो इस समय क्या है, जितनी डिमांड हो रही है उतनी दुकानदार द्वारा सप्लाई की जा रही है, मतलब कि जितनी डिमांड है उतनी ही सप्लाई हो रही है। तो इसे कहते हैं मार्केट में संतुलन की स्थिति है, जिसे Economics में इक्विलिब्रियम भी कहा जाता है कि मार्केट में संतुलन की स्थिति है, जितनी डिमांड हो रही है उतनी ही सप्लाई की जा रही है। अब हम दूसरा केस देखते हैं कि मान लीजिए त्योहारों का मौसम आ गया, होली आ गई। होली में आपको पता है कि जो खोए की डिमांड अचानक बढ़ जाती है। तो अब क्या हुआ, आपके गांव में जो है खोए की डिमांड बढ़ गई, अब कितनी हो गई, डेढ़ सौ किलोग्राम डिमांड हो गई। पर जो दुकानदार है उसके द्वारा सप्लाई कितनी जा रही है, आपूर्ति कितनी की जा रही है, तो सौ किलोग्राम की। तो अब क्या किया जाएगा, अचानक उसकी डिमांड बढ़ गई ना, सप्लाई से ज़्यादा क्या हो गया, डिमांड बढ़ गई। तो उसका दुकानदार क्या करेगा, उसका प्राइस बढ़ा देगा ना। आपको पता है, उसको पता है कि डिमांड ज़्यादा हो गई है तो और सप, सप्लाई कम है, तो उसको पता है मेरा खोया तो बिक ही जाएगा, इसलिए वो क्या करता है, पहले उसका प्राइस तीन सौ था, अब उसने क्या किया, साढ़े तीन सौ कर दिया। अब अपनी आम ज़िंदगी में भी देखिए ना, जब त्योहारों का मौसम आता है तो मिठाइयाँ महंगी हो जाती हैं कि नहीं हो जाती, खोए का प्राइस भी बढ़ जाता है, क्योंकि अचानक क्या होता है, जितनी सप्लाई है उससे ज़्यादा डिमांड बढ़ जाती है। तो जब डिमांड ज़्यादा बढ़ जाएगी और सप्लाई कम होगी तो क्या किया जाएगा, चीज़ों को महंगा कर दिया जाएगा। इसीलिए इसे मांग जनित मुद्रास्फीति कहते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि मांग बढ़ जाती है और सप्लाई कम होती है, जिस कारण इसे मांग जनित मुद्रास्फीति कहते हैं, जिसमें हम कहते हैं कि महंगाई बढ़ गई। पहले जो खोया हमें तीन सौ रुपये का मिल रहा था, अब वो साढ़े तीन सौ का मिल रहा है। क्यों? क्योंकि अचानक उसकी मांग बढ़ गई, डिमांड बढ़ जाने के कारण उसकी कीमत बढ़ गई। आशा करता हूँ आपको एग्जाम्पल से क्लियर हुआ होगा। तो मांग जनित मुद्रास्फीति के बाद अब हम देखते हैं लागत जनित मुद्रास्फीति यानी कि कॉस्ट पुल Inflation. तो मांग जनित मुद्रास्फीति में क्या था कि मांग बढ़ने के कारण महंगाई बढ़ गई, और इसमें क्या है कि कॉस्ट बढ़ने के कारण यानी कि लागत बढ़ने के कारण महंगाई बढ़ जाएगी। कैसे, पहले इसकी हम डेफिनेशन देखते हैं कि जब उत्पादों के निर्माण के लिए लागत मूल्य बढ़ जाए तो इसके परिणाम स्वरूप जो महंगाई अथवा मुद्रास्फीति बढ़ती है उसे लागत जनित मुद्रास्फीति कहते हैं। तो एग्जाम्पल से समझते हैं, उसी मिठाई वाले की दुकान से हम इसको भी समझते हैं कि मान लीजिए अब होली ख़त्म हो गई, अब आप मिठाई वाले के पास गए और आपने कहा भैया एक किलो खोया तोल दीजिए।
तो उसने आपको एक किलो खोया दे दिया। अब आप पूछ रहे हैं कि कितनी कीमत हुई, तो उसने आपसे कहा कि साढ़े तीन सौ रुपये। अब आपने कहा अब तो होली भी ख़त्म हो गई, पहले तो तीन सौ रुपये का खोया हुआ करता था और होली में आपने साढ़े तीन सौ का दिया, तो मैं मान सकता हूँ उस समय त्यौहार था तो महंगा था, पर अब तो होली ख़त्म हो गई, अब साढ़े तीन सौ रुपये कैसे? तो दुकानदार ने आपको जवाब दिया कि पहले जो दूध होता था वो चालीस रुपये लीटर था, तो जिससे हम खोया बनाते थे तो हम साढ़े तीन सौ रुपये का बेचते थे, पर अब दूध महंगा हो गया, अब दूध हो गया पचास रुपये लीटर, जिस कारण खोए का भी जो प्राइस है वो बढ़ गया साढ़े तीन सौ रुपये। तो इसमें क्या हुआ, उसकी लागत बढ़ गई ना कि जो खोया वो दूध से बनता है, तो पहले उसे जो दूध मिलता था वो चालीस रुपये लीटर मिलता था, पर अब वो चालीस रुपये लीटर के बजाय पचास रुपये लीटर बढ़ने लग, मिलने लगा। तो ये इसमें दस रुपये का उछाल आया, तो उसने भी खोए की प्राइस में बढ़ा दिया, तो तीन सौ रुपये पहले बेचता था, अब साढ़े तीन सौ कर दिया। तो ये इसका प्रभाव कैसे हुआ, क्योंकि लागत मूल्य बढ़ी इसलिए उसने प्राइस बढ़ा दिया, यानी कि महंगाई बढ़ गई। तो लागत जनित मुद्रास्फीति में क्या है कि जब लागत मूल्य बढ़ जाए तो महंगाई बढ़े तो उसे लागत जनित मुद्रास्फीति कहते हैं। अब उसके बाद हम देखते हैं मुद्रा की अधिक छपाई और प्रवाह। ये तीसरा प्रकार है, तीसरी टाइप है मुद्रास्फीति की, कि मुद्रा की अधिक छपाई और प्रवाह, यानी कि excess printing and flow of money. जब मार्केट में पैसे का ज़्यादा फ्लो हो और मुद्रा का ज़्यादा छपाई हो जाए और मार्केट में पैसा खूब हो, तो उस समय भी महंगाई बढ़ जाती है। इसकी पहली डेफिनेशन देखते हैं कि जब उत्पादन में बिना वृद्धि किए हुए मुद्रा की आपूर्ति अर्थव्यवस्था में बढ़ा दी जाती है, तब लोग ज़्यादा मांग करने लगते हैं, जिस कारण मुद्रास्फीति में वृद्धि होती है। आपको भी बताएं कि जब मार्केट में ज़्यादा पैसा आ जाएगा, आपके पास ज़्यादा पैसा होगा तो आप ज़्यादा डिमांड क्रिएट करेंगे, और सप्लाई तो आपको पता है लिमिटेड ही है, सप्लाई तो अचानक से बढ़ाई नहीं जा सकती, और आप ज़्यादा से अचानक डिमांड क्रिएट करने लगे, जिस कारण क्या होता है महंगाई बढ़ जाती है। ये आपने पहले केस में देखा था कि ज़्यादा डिमांड क्रिएट करने से क्या होता है कि महंगाई बढ़ जाती है। अब मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ, उसी मिठाई वाले की दुकान से ही समझाता हूँ। अब आपके जेब में मान लीजिए पैसा है, क्योंकि ये कौन सा केस है, इसमें मनी का जो फ्लो है मार्केट में बहुत ज़्यादा है और एक्सेस प्रिंटिंग है। पहले आप जब मिठाई वाले के पास जाते थे अपनी जेब में सौ रुपये लेकर जाते थे, पर अब आपके जेब में है दस हज़ार रुपये, ठीक है, क्योंकि मार्केट में पैसा ज़्यादा है। अब आपकी जेब में है दस हज़ार रुपये, आप मिठाई वाले के पास गए, आपने कहा भैया एक किलो खोया दे दीजिए। आपने उसे कीमत उमत कुछ नहीं पूछा, सीधा कहा एक किलो तोल दो, तो उसने आपको एक किलो खोया दे दिया और आपने सीधा पाँच सौ रुपये निकाल कर उसे दे दिए। आपने उसे प्राइस नहीं पूछा, उसने आपको सौ रुपये लौटाया, आप लेकर चले आए। दुकानदार ने सोचा यार इसने तो पहले तो मुझे ढाई सौ ग्राम खोया लेता था, उसमें भी मोल भाव करता था, आज क्या हुआ अचानक इसने कुछ मोल भाव नहीं किया और मैंने चार सौ का इसको महंगा भी दिया और लेकर चला गया। दूसरा आदमी आया, उसकी जेब में भी पैसा है, आपकी जेब में तो दस हज़ार था, उसके भी जेब में बीस हज़ार है, वो भी आया, उसने भी दुकानदार से एक किलो खोया लिया और उसने भी सीधा ही पाँच सौ रुपये दिए। दुकानदार ने उसे भी चार सौ का खोया दिया, जबकि कीमत उसकी कितनी थी, साढ़े तीन सौ थी, लेकिन उसे चार सौ के दे रहा है इस समय वो, और सौ रुपये उसे लौटा दिए। तो दुकानदार को लगा क्या हुआ, सब तो चार सौ में आराम से खोया लेकर जा रहे हैं, सबके पास लगता है पैसे ज़्यादा आ रहे हैं, या मैं अपने ही खोए की जो कीमत है कम दे रहा हूँ, तभी तो लोग लेकर जा रहे हैं। ये लोग तो पहले ढाई ढाई सौ ग्राम का खोया लेते थे और मोल भाव अलग से करते थे, लेकिन इस समय क्या हुआ कि एक एक किलोग्राम का खोया बिक रहा है, इस समय उसकी जगह खोया भी एक एक किलोग्राम का बिक रहा है। अब तीसरा आदमी आया, उसके पास पैसे कम है, वो बेचारा सौ रुपये ही लेकर आया था। उसने पूछा कि कितने रुपये खोए खोया किलो, तो दुकानदार ने कहा कि चार सौ रुपये किलो है, जो कि पहले तीन सौ पचास रुपये किलो हुआ करता था। उसने इसकी कीमत बढ़ा दी, क्योंकि मार्केट में क्या हुआ, मनी का फ्लो ज़्यादा है और लोग डिमांड भी कितनी कर रहे हैं, एक्सेस डिमांड कर रहे हैं ना। पहले जहाँ ढाई ढाई सौ ग्राम लेते थे, अब सीधा सीधा एक एक किलो ले रहे हैं। उसको भी पता है कि मेरा खोया तो बिक ही रहा है, तो इसने भी क्या किया, कीमत को बढ़ा दिया। तो अब आप, आप कहेंगे ना कि महंगाई बढ़ गई। आपको भी पता है जब आपकी जेब में पैसा होता है आप मार्केट में जाते हैं, आपको जो चीज़ें नहीं लेनी होती आप उससे भी ज़्यादा ले जाते हैं, क्योंकि आपकी जेब में पैसा है। और वही पैसा जब आपकी जेब में कम होता है तो आप सोच सोच के चीज़ें लेते हैं, मोल भाव करके लेते हैं। तो इसी प्रकार जब भी मार्केट में मुद्रा का फ्लो ज़्यादा होगा, मतलब मनी फ्लो ज़्यादा होगा, उस समय महंगाई बढ़ेगी ही बढ़ेगी। इसीलिए आरबीआई इसे कंट्रोल करती है मॉनेटरी पॉलिसी द्वारा। ये मैं आपको किसी और वीडियो में समझाऊंगा। तो आशा करता हूँ आपको मुद्रास्फीति के ये सभी एग्जाम्पल क्लियर हो गए होंगे और ये सभी एग्जाम्पल एग्जाम में पूछे जाते हैं, डेफिनेशन इसकी पूछी जाती है। आपको मैंने इसीलिए एग्जाम्पल्स क्लियर कराया। तो मुद्रास्फीति के बाद अब हम देखते हैं मुद्रा अवस्फीति। तो वो Inflation था, ये सीधा उसका अपोजिट है डिफ्लेशन। तो यह है मुद्रास्फीति के विपरीत अवस्था है। तो मुद्रास्फीति की विपरीत अवस्था कैसे है, इसमें वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति उनके मांग से भी ज़्यादा होती है, जिसके कारण एक मंदी जैसी हालत पैदा हो जाती है, जिसे मुद्रा अवस्फीति कहते हैं। तो उस केस में क्या होता था कि डिमांड बढ़ जाती थी पर सप्लाई कम रहती थी। पर ये जो मुद्रा अवस्फीति है ये उसका अपोजिट है, इसमें सप्लाई ज़्यादा होती है और डिमांड कम हो जाती है। मतलब सप्लाई तो खूब हो रही है पर आप उसकी मांग नहीं कर रहे हैं, जिसके कारण क्या होता है मार्केट में एक मंदी जैसी हालत हो जाती है। अभी दो महीने पहले आपने देखा, मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ कि जो गोभी थी वो पाँच पाँच रुपये किलो मंडी में बिक रही थी। क्यों बिक रही थी? क्योंकि उसकी सप्लाई मार्केट में अचानक ज़्यादा हो गई और लोग उसकी डिमांड नहीं कर रहे थे, तो पाँच पाँच रुपये किलो गोभी बिक रही थी मंडी में। कई कई जगह तो तीन तीन रुपये किलो बिक रही थी। और किसान क्या कर रहे थे, अपने खेतों में ही गोभी को नष्ट कर दे रहे थे, क्योंकि जो उनको ट्रांसपोर्टेशन को अपने खेत से लेकर मंडी तक लेकर जाने की जो कॉस्ट पड़ रही थी, उससे सस्ती तो उनकी गोभी बिक रही थी, उसे सस्ती बिक रही थी, और उनको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज़्यादा पड़ रही थी, इसलिए वो अपने खेतों में नष्ट कर रहे थे। तो ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अचानक ही क्या हुआ कि जो सप्लाई है गोभी की वो मंडी में ज़्यादा हो गई और डिमांड लोग उसकी कर नहीं रहे थे, जिसके कारण हमें देखने को पड़ा जो गोभी आमतौर पर पंद्रह रुपये किलो दस रुपये किलो बिकती है, वो पाँच रुपये किलो और तीन रुपये किलो बिक रही थी अभी दो महीने पहले। तो ये क्या है, मुद्रा अवस्फीति है, जब मार्केट में सप्लाई डिमांड से ज़्यादा हो जाए। तो आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा। तो उसके बाद हम देखते हैं गतिहीन स्फीति यानी कि स्टैगफ्लेशन। ये एसएससी में पूछा गया था, इंपॉर्टेंट है कि स्टैगफ्लेशन किसे कहते हैं। तो यह वो स्थिति है जब बाजार में एक साथ महंगाई और मंदी दोनों आ जाए, अर्थात जब Inflation और डिफ्लेशन दोनों साथ साथ हो, उस अवस्था को स्टैगफ्लेशन कहते हैं। तो पहले हमने Inflation देखा कि महंगाई हो गई, दूसरे में हमने डिफ्लेशन देखा कि मंदी आ गई। यह है स्टैगफ्लेशन, यानी कि Inflation और डिफ्लेशन जब दोनों साथ साथ चल रहे हों, मतलब महंगाई भी हो और मंदी भी हो, तो उस अवस्था को क्या कहा जाता है, तो स्टैगफ्लेशन कहा जाता है। आशा करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद हम देखते हैं अवमूल्यन यानी कि Devaluation. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है कि जब सरकार विदेशी मुद्रा की तुलना में स्वदेशी मुद्रा का मूल्य जानबूझकर कम कर देती है तो उसे अवमूल्यन कहते हैं। मतलब जब सरकार अपने जो है जो उसकी स्वदेशी मुद्रा है उसकी कीमत को घटा देती है जानबूझकर विदेशी मुद्रा की तुलना में, तो उसे Devaluation कहा जाता है। तो सरकार ऐसा क्यों करती है कि अपनी मुद्रा को कमज़ोर क्यों कर देती है? ताकि निर्यात को बढ़ाया जा सके। जब हमारी मुद्रा का जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी तो जो हमारी चीज़ें हैं वो सस्ती हो जाएंगी, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे, दूसरे देश वाले हमारी डिमांड ज़्यादा करेंगे ना वस्तुओं की, जब वो सस्ती मिलेगी उन्हें, तो जब मुद्रा का मूल्य कम होगा तो उन्हें सस्ती मिलेंगी, जिससे हमारे देश का एक्सपोर्ट बढ़ेगा। तो इसीलिए सरकारें क्या करती हैं, जानबूझकर मुद्रा का मूल्य कम कर देती हैं। जैसे कि एग्जाम्पल से समझिए, पहले एक डॉलर के बराबर हमारे सत्तर रुपये हुआ करते थे, बाद में सरकार ने क्या किया, इसे डिवैल्यूट माने कि अवमूल्यन कर दिया, अब एक डॉलर के मुकाबले पचहत्तर रुपये हो गए। आपको देखकर तो लग रहा होगा कि पहले सत्तर थे पचहत्तर बढ़ा दिए, पर मैं आपको बता रहा हूँ कम हो गए, तो कम ही हुए हैं क्योंकि हमारा जो रुपया है वो कमज़ोर हुआ ना। पहले सत्तर रुपये जो थे एक डॉलर के बराबर थे, अब पचहत्तर रुपये हैं वो एक डॉलर के बराबर हैं। अब इसको ऐसे समझिए, पहले सत्तर नोट मिलकर एक डॉलर का मुकाबला करते थे, पर अब हमें एक डॉलर का मुकाबला करने के लिए पचहत्तर नोटों को लगाना पड़ रहा है, तो हमारा मतलब मुद्रा कमज़ोर हुई है ना, बढ़ी नहीं है। तो अवमूल्यन किसे कहते हैं? जब सरकारें जानबूझकर मुद्रा की मूल्य में कमी कर दें तो उसे अवमूल्यन कहते हैं। उसके बाद अब हम देखते हैं विमुद्रीकरण यानी कि Demonetization. आप सभी इससे तो परिचित ही होंगे, जिसे हम नोटबंदी कहते हैं, विमुद्रीकरण। तो जब अर्थव्यवस्था में चल रही मुद्रा को बंद करके उसकी जगह नई मुद्रा का प्रचलन किया जाए तो उसे विमुद्रीकरण कहते हैं, यानी कि Demonetization कहते हैं। तो इसके साथ मैं कुछ आपको फैक्ट बताता हूँ जो कि पूछे जाते हैं एग्जाम में, Gk के फैक्ट हैं ये, कि स्वतंत्र भारत में कब कब नोटबंदी हुई। तो जब भारत आज़ाद हो गया, भारत की आज़ादी के बाद दो बार नोटबंदी हो चुकी है। अभी तो 2016 में हुई थी, इससे पहले भी एक बार नोटबंदी हो चुकी है भारत में आज़ादी के बाद। तो पहली नोटबंदी हुई थी स्वतंत्रता के बाद की बात कर रहा हूँ, उससे पहले अंग्रेजों ने भी की थी, पर मैं इसमें सिर्फ स्वतंत्रता के पश्चात जो नोटबंदी हुई है उसकी बात कर रहा हूँ। तो जनवरी 1978 में नोटबंदी हुई थी और अभी हाल ही फिलहाल में नोटबंदी मोदी जी ने की थी, ये नवंबर 2016 में की थी। तो जब जनवरी 1978 में नोटबंदी हुई थी उस समय 1000 का नोट, 5000 का नोट और 10000 का नोट बंद किया गया था। अभी जो 2016 में हुई थी इसमें 500 के नोट और 1000 नोट को बंद किया गया था, उसकी जगह नए नोट आए थे 500 और 2000 के। और जनवरी 1978 में 1000, 5000 और 10000 का नोट भी उस समय चलता था, यहाँ 10000 का नोट बंद कर दिया गया था, ठीक है, और 5000 का भी बंद कर दिया गया था। और 1000 के बाद आपको पता है कि 1000 का नया नोट आ गया होगा, 5000 और 10000 के तो बंद ही कर दिए गए। तो जनवरी 1978 की बात है। तो उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस समय प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। और 2016 में प्रधानमंत्री कौन थे? तो नरेंद्र मोदी। और जब 1978 में नोटबंदी हुई थी तो आरबीआई के गवर्नर कौन थे? तो आई जी पटेल। और जब 2016 में नोटबंदी हुई तो आरबीआई के गवर्नर कौन थे? उर्जित पटेल। एक आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ, जब पहली नोटबंदी हुई थी उस समय जो प्रधानमंत्री थे ये भी गुजरात के ही थे, मोरारजी देसाई। और जो अभी नोटबंदी हुई है ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं ये भी गुजरात के ही हैं। और उस समय जो आरबीआई गवर्नर थे वो भी पटेल थे। और जो अभी 2016 में नोटबंदी हुई थी उस समय भी उर्जित पटेल ही थे। तो ये कोइंसिडेंस है, इसे आप याद रख सकते हैं, ये भी पटेल थे, वो भी पटेल थे, वो भी गुजरात के थे, ये भी गुजरात के थे। तो आशा करता हूँ आपको विमुद्रीकरण क्लियर हो गया होगा। तो उसके बाद हम देखते हैं लोरेंज वक्र यानी कि Lorentz curve और गिनी गुणांक, कोएफिशिएंट ऑफ गिनी। ये जो गिनी गुणांक है ये भी जो R R B N T P C के एग्जाम चल रहे हैं उसमें पूछा गया था कि गिनी गुणांक क्या है। और लोरेंज वक्र और गिनी गुणांक कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और टेक्निकल है, पर मैं आपको बहुत ही आसान शब्दों में इसे समझाऊंगा, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि लोरेंज वक्र क्या है। तो लोरेंज वक्र द्वारा किसी देश या समाज में लोगों के बीच आय और संपत्ति के बीच विषमता को ज्ञात किया जाता है। मतलब किसी देश और समाज में जो आय और संपत्ति के बीच असमानता है उसे ज्ञात किया जाता है Lorentz curve द्वारा।
ये जो आप रेखा देख रहे हैं, कर्व लाइन है ना, इसी को Lorentz curve कहते हैं। मैं अभी आपको ये डायग्राम समझाऊंगा, उससे पहले आप एग्जाम्पल सुनिए। मैं आपको समझाता हूँ कि जो लोरेंज वक्र है ये है क्या आसान शब्दों में। तो जो हम देखते हैं ना कि अमीर बहुत अमीर हो रहे हैं, गरीब बहुत गरीब हो रहे हैं, क्योंकि जो देश की ज़्यादातर इनकम है ये सिर्फ एक परसेंट लोगों के पास ही है, बाकी 99% लोगों के पास बहुत ही कम इनकम है। मतलब हमारे देश में बहुत ही असमानता है। तो ये लोरेंज वक्र द्वारा ही दर्शाया जाता है। तो सबसे पहले जो आप ये एंगल देख रहे हैं, 45 डिग्री पर एक लाइन खींची गई है ना, इसे कहते हैं निरपेक्ष समता रेखा। तो ये जो लाइन है ये क्या दर्शाती है, मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। मान लीजिए, छोटे एग्जांपल समझाता हूँ समाज से ही। मान लीजिए आपके गांव में 100 लोग हैं और पूरे गांव की इनकम है 10 लाख रुपए। तो ये जो रेखा ये दर्शाती है कि जो 10 लाख रुपए हैं ये 100 लोगों को बराबर बराबर मिलने चाहिए, मतलब समानता होनी चाहिए। असल ज़िंदगी में ऐसा होगा कभी नहीं होगा कि सभी के पास समान इनकम हो, पर ये जो रेखा है ये क्या बताती है कि जो 10 लाख रुपए हैं ये 100 लोगों में अगर बराबर बराबर बांट दिए, मतलब उनकी आय और संपत्ति में असमानता ना रहे, सबकी समानता ही रहे, तो ये वो रेखा है जो दर्शाती है। और जो ये कर्व रेखा है ये क्या दर्शाती है, ये जितनी ही इस रेखा से दूर होगी उतनी ही असमानता होगी आय और संपत्ति के बीच में। और जितनी ये रेखा इस रेख जो ये कर्व रेखा है इस लाइन के 45 डिग्री जो सीधी रेखा है, मैं आपको दोबारा समझाता हूँ। देखिए ना, एक सीधी रेखा गई हुई है। ये तो मैंने आपको समझा दिया कि जब आय और संपत्ति लोगों के बीच बराबर हो, और ये एक कर्व रेखा है, ये कब दर्शाई जाती है कि जितनी ये रेखा दूर जाती जाएगी उतनी ही असमानता देखने को मिलेगी लोगों के बीच में। मतलब अमीरों के पास पैसा बहुत होगा और गरीबों के पास कम होगा, और जितनी ये रेखा इसके नज़दीक आएगी उतनी विषमता आय और संपत्ति के बीच में कम होगी। तो इससे क्या दर्शाते हैं, ये हम देशों को कंपेयर करते हैं कि जैसे ये अमेरिका की मान लीजिए देख लिया गया, उसके बाद ये इंडिया का है, ऐसी कर्व रेखा होगी तो हम क्या कहेंगे कि जो अमेरिका में आय और संपत्ति के बीच विषमता काफ़ी कम है, और इंडिया में कहेंगे कि आय और संपत्ति के बीच विषमता काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि ये निरपेक्ष समता रेखा से इंडिया दूर है, इंडिया की जो कर्व रेखा है और अमेरिका के नज़दीक है। आशा करता हूँ आपको डायग्राम से समझ आया होगा। उसके बाद हम देखते हैं गिनी गुणांक। तो ये सिमिलर ही है, आय या संपत्ति के वितरण में व्याप्त असमानता का सांख्यिकी माप गिनी गुणांक कहलाता है। तो लोरेंज वक्र में हमने देखा कि डायग्राम से बताया गया है, पर गिनी गुणांक में क्या है, एक सांख्यिकी माप यानी कि एक मेजरमेंट बताया गया है कि कितने से ज़्यादा होगा तो असमानता ज़्यादा होगी, कितने वैल्यू से कम होगा तो असमानता कम होगी। तो गिनी गुणांक का अधिकतम मूल्य है एक और न्यूनतम वैल्यू है जीरो, तो इसकी रेंज है जीरो से वन। एग्जाम में पूछा जाता है कि जो गिनी गुणांक है इसकी रेंज कितनी है, तो याद रखिएगा जीरो से लेकर एक तक। तो गिनी गुणांक का मान जितना अधिक होगा, मतलब इसकी जितनी वैल्यू अधिक होगी, समाज में विषमता यानी कि असमानता भी उतनी अधिक होगी। इन्होंने क्योंकि वैल्यू से बताया इसलिए इसे गिनी गुणांक कहते हैं, जिसमें हमें वैल्यू पता लगी, एक सांख्यिकी माप पता लगा। जितनी वैल्यू ज़्यादा होगी उतनी असमानता समाज में ज़्यादा होगी, और जितनी वैल्यू कम होगी उतनी ही असमानता कम होगी। तो आशा करता हूँ आपको गिनी गुणांक और Lorentz curve समझ आया होगा। तो उसके बाद हम देखते हैं Dumping. तो Dumping क्या है, तो किसी देश द्वारा अपने देश में उत्पादित वस्तुओं का मूल्य बहुत कम करके दूसरे देश में निर्यात करना Dumping कहलाता है।
तो आपने सुना होगा Dumping ग्राउंड के बारे में कि शहर में एक Dumping ग्राउंड होता है ना, जहाँ पूरे शहर का कूड़ा इकट्ठा किया जाता है, उसे Dumping ग्राउंड कहते हैं। उसी प्रकार है Dumping. इसमें क्या होता है, एक देश क्या करता है, दूसरे देश के कंपटीशन होता है ना, तो वहाँ की मार्केट को नुकसान पहुँचाने के लिए वो क्या करता है कि अपने यहाँ घटिया क्वालिटी का माल बनाता है और उसे बहुत ही कम कीमत रखता है और दूसरे देश की मार्केट में जाकर उसे बेच देता है। इस प्रकार ये चाइना करता है, उसका उदाहरण है चाइना। वो आप देखते हैं ना, उसकी चाइना की सस्ती सस्ती चीज़ें मार्केट में मिलती हैं आपको, वो घटिया क्वालिटी की, तो वो क्या करता है, डंप करता है, घटिया क्वालिटी की चीज़ें बनाते हैं, सस्ती चीज़ें, और दूसरे मार्केट में जाकर जो चीज़ें आपको यहाँ पर मार्केट में मिलेंगी ओरिजिनल पचास रुपये की, चाइना उसे दस रुपये में दे देगा और लोग दस रुपये की खरीद लेते हैं। तो चाइना क्या करता है, डंप करता है। तो इसके खिलाफ सरकारें क्या करती हैं, एंटी Dumping ड्यूटी लगाती हैं, पर फिर भी वो इतनी कम कीमत में बेच देते हैं कि हमारे यहाँ की जो मार्केट है उसको नुकसान होता है। इसी को Dumping कहते हैं। जब क्या होता है कि कोई भी देश जो है उत्पादित वस्तुओं का मूल्य बहुत कम करके दूसरे देशों को निर्यात करते हैं तो उसे Dumping कहते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। तो उसके बाद हम देखते हैं Hot Money यानी कि गर्म मुद्रा। तो ऐसी मुद्रा जिसकी मांग चारों तरफ हो, मतलब जिसकी बहुत डिमांड हो और जिसमें पलायन के गुण हो, उसे Hot Money कहते हैं। जैसे कि डॉलर, आपको पता है डॉलर की डिमांड बहुत है मार्केट में, तो इसे Hot Money कहेंगे। तो उसके बाद है हार्ड मनी। हार्ड मनी, ये सब डेफिनेशन सीधा वन लाइनर आती है आपको एग्जाम में कि वन लाइनर होगी, पूछा जाएगा गर्म मुद्रा क्या है और चार लाइनें आपको दी होंगी और उसमें आपको चुनना होगा। तो जब आपको इसकी डेफिनेशन पता होगी तभी आप चुन पाएंगे ना, इसलिए मैंने आपको कवर किया है, कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछी गई है, मैंने जितनी भी इसमें कवर किए हैं। तो Hot Money के बाद हम देखते हैं हार्ड मनी। हार्ड मनी यानी कि दुर्लभ मुद्रा। तो ऐसी मुद्रा जिसे प्राप्त करना कठिन हो और आसानी से प्राप्त ना किया जा सके, उसे हार्ड मनी कहते हैं। एग्जाम्पल में पाउंड हो गया, यूरो हो गया, इसे आसानी से प्राप्त नहीं किया जा सकता और प्राप्त करना कठिन है, इसलिए इसे हार्ड मनी कहा जाता है। तो उसके बाद हम देखते हैं फ्रिंज बेनिफिट, ये भी इंपॉर्टेंट है। हिंदी में इसे क्या कहते हैं, अनुषंगी लाभ। तो किसी नियोक्ता द्वारा अपने कर्मचारियों को प्रदान की जाने वाली वह सुविधा जो उसे वेतन के अलावा दी जा रही हो, उसे फ्रिंज बेनिफिट कहते हैं। मतलब जो उसके सैलरी के अलावा जो उसे सुविधा दी जा रही हो एम्प्लॉयर के द्वारा, उसे फ्रिंज बेनिफिट कहते हैं। जैसे मान लीजिए उसे कंपनी के द्वारा कार मिल गई, उसे वेतन मिल रहा है और कंपनी ने उसे आने जाने के लिए कार दे दी, इसे भी फ्रिंज बेनिफिट कहेंगे। उसका हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी द्वारा करा दिया गया, ये उसको सैलरी तो दी जा रही है, उसे कार भी दे दी गई, उसका हेल्थ इंश्योरेंस भी कंपनी के एम्प्लॉयर द्वारा करा दिया गया, तो ये क्या है, तो इसे फ्रिंज बेनिफिट कहा जाएगा, अनुषंगी लाभ कहा जाएगा, जो उसको वेतन के अलावा दिया जा रहा हो। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अभी एक स्टेट एग्जाम में ये पूछा गया था ई चौपाल, तो मैंने इसे भी कवर कर दिया कि ई चौपाल क्या है। तो गांव में इंटरनेट के माध्यम से किसानों को बाजार की मांग और कृषि की जानकारी उपलब्ध कराना ई चौपाल कहलाता है। तो इलेक्ट्रॉनिक वे से उन्हें कराया जा रहा है ना इंटरनेट के माध्यम से कि किसानों की कृषि की जानकारी जो दी जा रही है उसे ई चौपाल कहा जाता है। तो उसके बाद हम देखते हैं चौथी दुनिया, जिसे इंग्लिश में कहते हैं फोर्थ वर्ल्ड। ये भी Economics का ही टर्म है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तो चौथी दुनिया किसे कहते हैं? अफ्रीका और एशिया के वे देश जहाँ पर आधारभूत संरचनाओं की कमी हो और शिक्षा का स्तर काफ़ी कम हो, मतलब एक गरीब देश हो और वह देश जो विदेशों के ऋण पर निर्भर हो, दूसरे देश के कर्ज पर निर्भर हो, उन्हें चौथी दुनिया वाला देश कहते हैं। Economics में फोर्थ वर्ल्ड कहा जाता है, जहाँ पर गरीबी हो, शिक्षा का स्तर काफ़ी कम हो और दूसरे देश के कर्ज पर निर्भर हो, उसे चौथी दुनिया वाला देश कहा जाता है। आशा करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, आपको काफ़ी कुछ नई जानकारियाँ मिली होंगी। तो कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।